Back to my channel ashokfarmingvlog। तो किसान भाइयों, आज हम आपको बताएंगे गेहूं की फसल के बारे में। गेहूं की फसल एक ऐसी फसल है जो कि पूरे देश में इसका प्रयोग हम खाद्यान्न के रूप में करते हैं। किसान भाइयों, हम इसकी उन्नत खेती की बात करेंगे तो इसका उन्नत समय जो है वो है अक्टूबर और नवंबर, जो कि इसमें इसकी बुआई किसान भाइयों अपन को करने की होती है। किसान भाइयों, हम इसकी अगर बुआई की बात करें तो सबसे पहले आपको अपने खेत में दो से तीन ट्राली गोबर की खाद बिखेर देनी चाहिए और उसके बाद उसमें अच्छी तरह से रोटावेटर चला के हमें इसमें गेहूं की बुआई करनी होती है, जो कि काफ़ी अच्छा अपनी फसल को ग्रोथ के लिए गोबर की खाद काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। भाइयों, अगर आप गेहूं की खेती कर रहे हैं तो आपको इसके लिए एक काफ़ी अच्छी वैरायटी का चयन करना होता है। ये आप देख सकते हैं, हमने चालीस सैंतीस की वैरायटी हमने लगा रखी है, जो कि इसका उत्पादन अन्य वैरायटी के मुकाबले हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। तो किसान भाइयों, सबसे पहले आपको गेहूं का बीज होता है उसको उपचारित करना होता है, उसके बाद हमें इसकी बुआई खेत में करनी होती है। किसान भाइयों, अगर हम बात करें सिंचाई की तो हमें गेहूं लगाने के बाद एक सिंचाई तो हमें कर देनी चाहिए। उसके बाद किसान भाइयों, हमें दस से पंद्रह दिन के भीतर इसमें सिंचाई करनी होती है। किसान भाइयों, अगर बात करें इसकी कुल सिंचाई की तो हमें पाँच से छः बार हमें इसकी सिंचाई करनी पड़ती है। ये बात करें इसकी खरपतवार नाशक की तो हम इसके बीस से गेहूं लगाने के बीस से पच्चीस दिन के बाद हम इसमें खरपतवार नाशक की दवाई का छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर हम खरपतवार की दवाई का छिड़काव कर रहे हैं तो विशेष ध्यान रखें कि खेत में पर्याप्त तो नमी हो, उसके बाद ही खरपतवार की दवा काफ़ी अच्छी इसमें काम करती है, तो रिजल्ट भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। और अगर हम बात करें मजदूरों से निकलवाने की तो किसान भाइयों, ये भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन हमें होता है। तो अगर हम बात करें इसके खाद की तो किसान भाइयों, हमें इसमें दो बार खाद देने की ज़रूरत पड़ती है। किसान भाइयों, अगर हम बात करें पहले खाद की तो हमें खरपतवार निकालने के बाद फर्स्ट ही बार यूरिया का प्रयोग हमें कर देना चाहिए और लगभग पचास से छप्पन दिन के बाद किसान भाइयों हमें एक बार और काफ़ी यूरिया का प्रयोग करना होता है। इसमें आप और भी कई तरह के खाद मार्केट में मिलते हैं जो आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं, जो कि हमें काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो खाद देने के बाद भी अगर अपनी फसल पीली पड़ती है तो उसमें आप स्प्रे कर सकते हैं। इसके लिए आप एन पी के उन्नीस उन्नीस का स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, यह काफ़ी कारगर होता है, जो कि अपनी फसल को पीलापन से बचा सकता है।
और किसान भाइयों, यह फसल हमें चार महीने की होती है, लगभग चार महीने में पूरी तरह से पककर हमें तैयार मिल जाती है किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपको हमारे चैनल पर अन्य प्रकार की भी वीडियो आपको मिलती रहेगी। किसान भाइयों, हम गेहूं का हार्वेस्टिंग का कार्य करेंगे, जो भी आपको इसी चैनल पर अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद, जुड़े रहिए।